प्रणाम, कैसे हैं? बहुत बढ़ी है फोटो लो एक फोटो लेंगे? हाँ, क्यों लेंगे? सच्च देव जी एक फोटो लगता है पूराने लोगों की थोड़ी बहुत विज़त अभी बाकी है आते हैं अबनाई कच्च देव पोटो लेंगे? एक और, एक और विमल ये जो कुछ भी हो रहा है ना ठीक नहीं हो रहा है उस प्रभागर को देखकर मुझे चिड होती कलकाया छोकरा कितना नाम हो गया उसका अश्रम में और हम इतने सालों से यहाँ पे है उसका क्या? हाँ, मैं भी यही सोच रहा था और उसकी तो छोड़ो हमारे स्वामी जी हमारे स्वामी जी कितना भाव दे रहे हैं उसको जब देखो उसी को खोषते रहते हैं प्रभागर कहा है? प्रभागर को बुलाओ प्रभाकर को ये दो प्रभाकर को वो दो प्रभाकर प्रभाकर अरे ये सब चल क्या रहा है पुराने भय सब चाकर और सर पे चटरा है इनके प्रभाकर प्रभाकर कहा है कल जो अतिथी आने वाले हैं उनके लिए सारी तैयारियां हो गई गुलाओ प्रभाकर को स्वामजी वो आ रहे हैं आओ प्रभाकर तुम्हारी ही बात हो रही थी प्रणाम स्वामजी कल जो अतिथी आने वाले हैं उनके लिए सारी तैयारियां हो गई जी स्वामजी सारी तैयारियां हो चुके हैं बहुत बढ़िया तुम्हें कोई भी काम देकर निश्चिन्थ हुआ जा सकता है एक काम और करो पतितियों के लिए जो कमरे तयार हुए हैं उन्हें जाकर देख लो सब ठीक ठाक है की नहीं ठीक है स्वामे जी, अभी जाता हूँ तुम भी जाओ उनके साथ उनकी मदद करो स्वामे जी, हमारे साथ या अन्याय क्यों? अन्याय? कैसा अन्याय? जी स्वामे जी अन्याय हमें लग रहा है कि आप हमारे साथ बख्षपात कर रहे हैं तुम थोड़ा विस्तार से और श्पश्ट बात करोगे? ठीक है स्वामी जी, हमें पता है कि आजकल प्रभाकर पर आपका कुछ विशेश ध्यान है जरूर हमसे अलग उसे कुछ कलाएं और ग्यान दे रहे हैं जिसकी हमें तानो कान तक खबर नहीं होने दे और यही वज़ा है कि इतने कम समय में उसका इतना नाम हो गया है विशेश ग्यान? कैसा विशेश ग्यान? मैंने तो तुम सभी को एक जैसा ही ग्यान दिया है कभी किसी को कोई विशेश ग्यान नहीं दिया मैं नहीं मानता, हमें मालूम है कि आप ऐसा कर रहे हैं और इस बार आप हमें मुर्ख नहीं बना सकते हम इतने वर्ष पूर्वा हैं, यहाँ पे हम वरिष्ट हैं आपके ज्ञान पे तो सबसे पहला अधिकार हमारा है और अब समय आ गया है कि आप हमें हमारा अधिकार प्रदान कर दे तो तुम्हें विशेश ज्ञान चाहिए और अधिक आदर सम्मान चाहिए तो ठीक है, मैं वैसा ही करूँगा लेकिन मैं एक परिक्षा लेना चाहूँगा और यदि तुम उस परिक्षा में उत्तेन हो गए तो तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम चाहते हो परिक्षा? कैसी परिक्षा स्वामी जी? बहुत आसान है नदी के किनारे जो गाओं है न, जहां तुम अकसर जाते हो तुम में से कोई एक उस गाओं में जाए और पूरे गाओं में से एक अच्छा व्यक्टी ढूंड कर मेरे पास ले आए समझ रहे हो ना, पूरे गाउं में से केवल एक अच्छा व्यक्टी ढूंड कर लाना है ठीक है स्वामे जी, मैं जाओंगा, ये बहुत आसान काम है ठीक है, सफल हो कर आना कर आना है क्या हुआ सचदेव? तुम्हें कोई मिला? मुझे एक्षमा करें स्वामे जी. मैंने बहुत प्रैस किया. लेकिन… लेकिन क्या सचदेव? बताओ तो सही. स्वामे जी मैं जिससे भी मिला, उसने अपने जीवन में कभी ना कभी कोई ना कोई बुरा काम जरूर किया. इसलिए मैं एक भी अच्छा व्यक्ति नहीं ला पाया चलो ठीक है, कोई बात नहीं आपने बुलाया स्वामी जी हाँ प्रभाकर, मेरा एक काम करोगे जी स्वामी जी नदी के किनारे जो गाउं है न, जहां तुम अकसर जाते हो तुम्हें वहाँ जाना है, और वहाँ से एक बुरे व्यक्ति को ढून कर मेरे पास लेकर आना है समझ रहे हो न, पूरे गाउं में से केवल एक बुरे व्यक्ति को ढून कर लाना है जी स्वामी जी स्वामी जी अब फिर से यह अन्या क्यों कर रहे हैं अब वो जाएगा और पूरे गाउं को लेकर आएगा थोड़ा धैर रखना सीखो सच्देव देखते हैं क्या होता है क्या हुआ प्रभाकर बहुत विचलिद दिख रहे हो मुझे ख्शमा करें स्वामी जी मैंने आपको निराश किया आपने चु मुझे कारे दिया था मैं उसमें पूरी तरह से विफल रहा हुआ क्या बताओ तो सही स्वामी जी आपने कहा था कि गाउं से कोई बूरा वक्ति धूण के लाना मैंने पूरा गाउं छान मारा, पर सभी ने कोई ना कोई अच्छा कारे तो किया ही था मुझे ऐसा कोई रक्ति मिला ही नहीं, जिसने केवल कोई बूरा कारे किया हो सब में कोई ना कोई अच्छा ही तो थी ही ठीक है, तुम जाओ कुछ समझ आ रहा है? तुम्हें गाउं में गये, तुम्हें वहाँ एक भी अच्छा व्यक्ति नहीं मिला क्यूंकि तुम्हें सब में कुछ ना कुछ बुरा दिखा वह भी उसी गाउं में गया, उसे एक भी बुरा व्यक्ति नहीं दिखा क्यूंकि उसे सब में कुछ ना कुछ अच्छा दिखा अब एक बात ठीक से समझ हो तुम सभी मुझे समान रूप से प्रिय हो मैंने कभी किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया कभी किसी को कोई विशेश ग्यान नहीं दिया हमारा जीवन खेल उठता है जब हम सब और अच्छा देखने लगते हैं वहीं जब दृष्टी बुराई में अटक जाती है तो पूरा जीवन मुर्जाने लगता है अब यह तुम्हारे विवेक पर निर्भर करता है कि तुम क्या देखते हो अच्छा या बुरा अच्छा देखते हो तो अच्छा ही बढ़ती है तुम्हारे साथ सब अच्छा होने लगता है बुराई केवल बुराई को आकर्शित करती है जब हमारा मन बुराई देखने में लग जाता है तो हम कछुए की गती से भी आगे नहीं बढ़ पाते जीवन में केवल वही तेजी से आगे बढ़ते हैं जिनका मनुभाव सकारात्मक है